गुट मॉर्निंग फ्रेंड्स अब सुबह के 6 बज रहें और मेरे आधे काम हो चुके मतलब दीपके लिए गुट पररक पोरे घर में अभी पोचा लगानाए। कि वीला पुजा को तर्क एक डूल कर लेका कि घरका कि अलॉब दीन फोर्ट के लिया जोड़ा अधिकर रेक्यों क्या ली जब तक मेरिं obtained वह रेए쪽 तर दाल बी पपक चुक है इधर चावल रग दे और साथ साथ दाल गुठर का भी लगा है इसतारा से सुबर के टाइम साते साथ काम कर लेती हुँ, ताकि फटाप Ćपट से काम हो जाए और आज जिद दिपक का कॉलेश तो है, उसे तो चुटी कभी भी नहीं मिलती है चाहे सटे हुआ या मंडे, मगर दिने शको ना, संटे की दिन चुटी मिलती है आज नहीं है उसे भी जाना है स्कूल तो इसके लिए फटाप्ट सी सारे काम में कर लेते हूं ताकि वह भी समय क्षार चला जाया फिर पापा जी भी नहाते हैं कहाना खाने बढ़ते तो सब्जी भी बना लेती हूं साथी साथ तो यहीं पर लगी थी यहां पर जो हमने बेली लगाई है उसे में तोरई लोकी बहुत कुछ लग रहा बहुत जादा लग रहे हैं अब इस वक्तों तोरे तो काफी जादा रोज 10-12 तोरी यह निकला आती है मैं गली में सबको इसपिसला सबारी कितम कात लेते हैं बाद में और चावल बन चुके हैं अभना पताप्सी सबजी भी बना लेते हैं और ज्यादा कुछ नहीं डाल देती हूं बस सिंपल से सब्जी बनाने बहुत जादा टेस्टवी सब्जी एक चमश कर लेए ताल राह जीला डाल दिया औ एक कटी तोरे डाल देनी है और ये देखिए इसमें से एक तकडा इसे रह गाए बिना कटे इसे इस तरह से तोरे बहुत टेस्टी लगते हैं और पकते बहुत जल्दी रहें त बस अब ईसमें डालेंगे हम अ Vikas लाल मुच पाफडर्द्टी पाफडर्णमग अच्छे से आख ये ये देर इसे तरह से मिलाते रहेंगे और घहास एकदम देमी रकेंगे और इसे बिल्कुल पानी ने डालेंगे इसके भाब में यह अच्छी से फक जाती है और नमक का भी पानी चुटता है और इस तोरे में कापी ज़्यादा पानी रहता है इसलिए हमें दूसरा पानी डालें के जरूरत है यह नहीं और बस पास में डखकर रख देंगे तो यह सब्जी बनकर रडी हो जाएगे यह आपर दिनीच नहा कर तयार है आज स्कुल इनिफॉर्म नहीं पेना है क्योंकि आज संडे का दिन है तो यह कपड़े पेने कलरफुल और दाल चावल घी यह सब ले लेता है इसके विना इसका नादूरा है सब्जी रोटी तो खाता ही नहीं और यह अरा धनिया जो ऐसे रख देंगे तो खराब हो जाएगा इसे तोड़के रख देते हूं डेब्बे में भरकर तो मेरे किचन के सारे काम नहीं पड़ चुके सबका खाना पिना होने के बाद मैं आ चुके हुँ च्छत पिसना हो जाएगा 20-25 किलो जवार ले लिए वेने दोने के लिए कि कभी-कभी कामों में हो नहीं पाता है कभी-कभी दूप नहीं निकलती है ऐसी प्रॉब्लम हो जाते है इसलिए अच्छी दूप भी है और काम भी जल्दी से निपड़ चुके किचन के अभी कपड़े द दूलकर इस पतला सा कपड़ा मेनेहा पर बिचा दिया है उसके उपर फिला देती हूं ताकि जल्दी से सूख जाए और ना पंची कववे बहुत जादा आते हैं बहुत परेशान करते मतलब जवार ना खा ले तो अच्छी बात है खाना तो है ही उन्हें मगर फिला देते ह पर ऐसे पंग फट पड़ाते हैं इसके उपर बेटके तो सारी जवार पूरे छट पर फैल जाती है तो उन्हें भी देखना है मुझे और जवार दूलकर में आ चुकी नीचे अब मुझे चकली बनानी दिवाली आई है तो दिवाली की तैयारी कर लेनी है तो चकली वगेर हैं मगर पिस्ते समय डालेंगे पुहा पुहा को दूलना नहीं हमें ए चावल और चनादाल दूल कर हम फेला देंगे तो इसके लिए हाँ पर चावल मेंने चार से पांच बार अच्छे से दूल दे रहे हूं मैं इसे और दाल भी दूलना है दूल के हमें इसे च्छाओ में फिला देना है दूप में नहीं डालना है ताकि हमारी जो चकली एकदम क्रिस्पी बने इस तरह से चावल दूल कर इस लकड़ी की टोकरी में डाले ताकि सारा इस जो भी इसका पानी हो सारा नीचे निकल आए बिलकुल इसमें पानी ना रहे सके इस तरह से जल्दी से यह ले देने और दल को भी इस तरह से चिनी में डालेंगे ऑफ इसका जूभी पानी हो सारा निकलके आजाए तो घ्起來 इसको भी मैंने तीन से चार बार अच्छे से दूल लिया है और इन चावल को इसमी का सारा पानी अब निकल गया है सारा पानी पुड़ा देखिए बिल्कुल पानी ने इसके अंदर अब हमनी से यहाँ पर इस कपड़ी के ऊपर इस तरह से पतला सा फिला देंगे और फैन ओन कर देंगे ताकि यह जल्दी से शूइए डाल फिला देवी चावल भी फिला देंगे इसए करने से चकलीं बहुत टेस्टि लगती है बहुत क्रिस्पी बनती है और बहुत टेस्टि भी कपड़ी दूल कर डाल देर सूपते रहेंगे कपड़े तब तक हम अब बर्धन लेते हैं हम दो पर के साधी बारा बज़रे अब अब अभी कपड़े दूकर में आ चुकी हूं और यह रिखे चावल अब दाल नहीं है थोड़ी दिर रख देते हैं और इसमें थोड़ा सा पोगा डालके इसे पीस लेती हूं चैक चैक लिए हमारे इवर्ण परफेट बने औ चावल अब दाल हमें दूप में दालें के दरवद में हूं थोड़ी दिर मेरी थेन आउंग कर दिया था अपिया चीज रुख चुके अप्धैन भी बंद कर दिया हूं पीस लेते हैं पहले तो हम कीचन के हालत देख लेते हैं सुबस है बहुत बाग बाग दूल के डाले दाल चावल veg के डाले चावल के डाले फिर शकले नाष्टा बना सब्सक्राभक इड़ेगा अचन में सब्सक्राएब काम घट अब बूलें सारा दे हैं मैंने जαइश हना में वाहां बछ फैन हो चैना सब्सक्ते है बन गया और शबी शाब नाश्टा भी जूपाइब को चाव के टाइम का तो यह पापी सारी बहुतन हो चुके हैं और थोड़े से निंचे भी रखे हुए चायवाय बनाई हुए तो यह पहले में साफ कर लेती हूँ सारे बतन पिर दोपेर के लंच में सब्जी और रोटी गुना लेती हूँ फिर वह दाल चावल पिसवा लेना है तो कि दिवाली है दिवाली में इसे काम चलते रहते हैं काम किचन वगेरा क्लीन हो चुके जब तक हो सारे काम कर रही थी तब तक यह चावल और दाल भी अच्छे से पास से 6 गंटे सुक चुके है यह चाव में है अब मैं इसे पीस ले रहे हूँ पहले तो मैंने दाल पीस लिए लड़ू बनाने के लिए अब यह मीक्स दाल चावल किस लेते हैं और यह देखें यहाँ पर एक ग्लास पोगा और आज वाइन डालकर यह मैंने चकली काटा तयार कर लिया है बहुत टेस्टी चकली बनते है इस आटे की अब हम इसे डखकर रख देंगे अब इसका नंबर अभी नहीं आ है अभी 3-4 दिन ऐसे निकलेंगे उसे डखकर रख देते हैं अब श्याम के पांच बज रहें चाय का टाइम हो चुका है तो मैं चाय बना लेती हूं और इस वीडियो को हीं पर कर देते हैं और मिलते हैं अच्छे से नेक्स्ट वीडियो में अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए का निवे आपको डेली डेली मिलते रहें तब तक लिए बाई बाई टेक केर